महोदे यहां यह उलेखनिये हैं कि सीत युद्ध की समाप्ती वा समाधान एशिया की गटनाओ तथा अफगानिस्तान से सोवियत सेना की बापसी से ही हुआ है अफगानिस्तान में लंबे अरसे तक चला युद्ध सोवियत संग के अस्तित्व के लिए कश्ट दाई और मुस्किल हो गया इस भया भय युद्ध से सोवियत सेनाओं की बापसी से अनेक गटनाओं ने जन्म लिया जिनकी परिनती सीत युद्ध की समाप्ती से हुई तथा जिसमें जर्मन का एकी करण तथा सोवियत संग का बिगटन सामिल है संचेप में सीत युद्ध का और इस तनाव का एशिया की एकता पर दूरगामी प्रवाप पड़ा एशिया के सभी देश यह चाते थे की छेतर में सांती बनी रहे चीन और सोवियत संग का सीमा बिवाद चीन और बियतनाम का जगड़ा और भारतवा चीन का सीमा बिवाद उस समय की परिस्थितियों को इस्पष्ट करता है इस तरह से पाकिस्तान पूरी तरह से थाईलेंड और फिलिपीन्स के साथ अमरीका के खेमे में चला गया था जापान अपने आर्थिक और व्यापारिक संबंदों के कारण पश्चिम के देशों में सामीप्य इस्थापित कर रहा था इससे एशिया के एकता को एक नया धक्का लगा है क्योंकि एशिया के देश अलग-अलग खेमों में बट गए थे 1960 के दशक में एक नया मोड आया जब सीत युद्ध के समय में आसियान के नाम से एक नए गुट का प्रादुरभाब हुआ इससे दक्षणी पूर्वी एशिया के देशों में नय आर्थिक और सुरक्षा संबंदी प्रयास किये गए इन देशों में सांस्कृतिक एक रूपता की वज़ा से भी एक नए गुट ने जन्म लिया लेकिन यह कहना कठिन होगा की इन दक्षण पूर्वी एशियाई देशों से समुचे एशिया की पैचान या एकता बनाने में सहायता मिली है या उस से धक्का लगा है क्योंकि इन देशों ने अपनी नीती बहुत इसपश्ट नहीं की और केवल अपने ही गुट के अंदर भूमी पुत्र नीती को जन्म दिया भारत भी अब आशियान का सैयोगी सदस्य बनने जा रहा है भारत की पहल से दक्षिन एशियाई सैयोग संगठन सार्क की इस्थापना सन 1985 में की गई जिसके फल सरूप पड़ोसी देसों के आपसी सैयोग के लिए नया बातावरण तैयार हुआ यह प्रयास सने शने उप्योगी रूप लेता जा रहा है जो एशिया की पहचान बनाने की और मेहदपूर कदम है व्यापार, निवेश, तकनीकी ज्यान, संचार माध्यमों में बढ़ोत्री ने विश्व गाउं के विचार को भी पैदा किया बढ़ते हुए व्यापार, निवेश, संचार, एवं विज्यान की आधुनिक तकनीकों ने पूरी दुनिया में एक दूसरे पर निर्भर रहने के नए विचारों को जन्म दिया अंग्रेजी भासा, हॉलिवोड, कंप्यूटर्स तथा उपभोकता संस्कृती ने पूरे विश्व को प्रभाबित किया जिससे देशों में फासले कम हुए संस्कृती और सब्विता भी प्रभाबित हुई हो सकता है कि इसके अच्छे परणाम ना हो ऐसी भी आसंका की जाती है उधारन तहा जापान दूसरे महायुद्ध तक अपनी संस्कृती और सब्विता वा संयुक्त परिवार जैसी आधार भूत सामाजिक मानिताओं को केवल अपनाए हुए नहीं था बलकि उससे चिप्ट हुआ था लेकिन जापान जैसे सब्विता वाले देश भी यूरोप के प्रभाव से बच नहीं सके महोदे दूसरे सब्दों में आर्थिक व्यापारिक निवेश और तकनीकी कारणों से दुतिय महयुद्ध के बाद और सीत युद्ध के दोरान एशिया के देशों में पु सही नहीं है कि एशिया की संस्कृती और सब्विता को पश्शिम के प्रभाव और आधुनिक्तम तरीकों ने नस्ट कर दिया हाँ एक धक्का जरूर दिया पर समय समय पर एशिया का यह रूप एशिया की यह सब्विता और संस्कृती बलसाली तरीके से उदेमान होती दिख पंडित जवाहर लाल नहरू ने 1945 में अपनी पुस्तक डिस्कवरी ओफ इंडिया में एशिया की पैचान पर लिखा है कि हजार बरसों से जब यूरोप अपने अंदकार के युग में था एशिया ने अपने मनुश्यों की प्रगती सील आत्मा को प्रवावसाली डंग से दर् विश्वास भी जताया की एशिया की संस्कृती और सब्विता यूरोप की सब्विता और संस्कृती से अधिक प्राचीन है आज के दिनों में भी चीन के नेता अपने यहां आध्यात्मिक क्रांती की बात करते दिखाई देते हैं और अपने आर्थिक विकास को भी प्रति बिम्बित करते हैं मलेशिया के प्रदानमंत्री भी बड़े गर्व के साथ मलेशिया के रास्ते की बात करते हैं और आधुनिक्ता और पारंपरिक संस्कृती के मिश्रण से मलेशिया का विकास करना चाते हैं भारत के प्रदानमंत्री भी मद्यमार्ग की बात करते हैं जिस इसको बे भारत का पारम परिक विचार कहा करते हैं। बियत नाम के यशश्वी नेता भी सामिवादी विचारधारा को पारम परिक सैशुनुता के अनुसार ढालना चाहते थे। एशिया के इन सब नेताओं की समय समय पर की गई गोशनाओं का वर्तमान संदर्वों में पूरा अर्थ लिया जाना चाहिए जो एशिया की पहचान को नए सिरे से बनाने में साहयक सिद्ध हो रहा है। यहां यह भी बताना उचित होगा की हाल के बरसों में एशियाई देश विशेश रूप से पूर्वी एवं दक्षिन पूर्वी एशिया के देश एशिया के सुद्रन देशों के रूप में उबरे हैं। और इन देशों के आर्थिक बिकास की दर विश्व के किसी भी अन्य देश के आर्थिक बिकास की दर से अधिक है। तथा जिनके आने वाली सताब्दी में विश्व आर्थिक बिवस्था के निर्माताओं के रूप में उभरने की आसा है। आर्थिक सफलता की इन कहानियों का श्रे मुख्य रूप से अनुशाशित कारे किफायत एवं बचत की उची दरों जैसी एशियाई विशेष्टाओं को माना जाता है। तथा इनसे देशों की जनता के जीवन इस्तर में सुधार आया है और एशिया की पुना खोज जैसा बातावरन बन रहा है। एशिया के देशों में अब आपसी बाई-चारे की भावना उभर रही है। और इससे ये देश परस पर निर्वर हो रहे हैं और सीत युद्ध के प्रभाव से मुक्त होते जा रहे हैं। हमारी सरकार ने अपने एशियाई पडोसियों के साथ बहतर संबंद बनाने में पहल करके इस बदलते रुख के प्रती सकारात्मक रवया अपनाया है। इन सब प्रिश्णों का जवाब आज उपलब्द नहीं हैं। लेकिन शने शने इन प्रिश्णों में ही इसके उत्तर मिलेंगे। एशिया अपने इन प्रिश्णों के उत्तर में एक नए एशिया को जन्म देगा। और अपनी एक नई पैचान बनाएगा यूरोप और अमरीका के आधुनिक और द्योगिक विकास में फर्ग नजर आता है